हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel RS NOTES पर। और दोस्तों Evening Shift का भी जो है 9/1/2021 को हरियाणा Gram sachiv का पेपर जो हो गया है दोस्तों, इसकी फुल आंसर की आपको बताएंगे दोस्तों। 100% फुल्ली Solved जो कि 3 से चार, 4 बजे के बीच में जो हुआ था इवनिंग सेक्शन का पेपर, जो आंसर की आपके लिए लेके आए हैं दोस्तों। आंसर की है दोस्तों, सबसे पहले हम देखेंगे इंग्लिश के क्वेश्चंस। इंग्लिश के क्वेश्चन में क्या दे रखा है दोस्तों, ये है he is going every day for a morning walk with his friends and neighbours. Error बताना था दोस्तों, इसमें क्या है, एरर क्या आएगा दोस्तों, ये आएगा ही इज गोइंग में। दोस्तों एवरी डे जब आता है, एवरी डे जब आता है जब उससे पहले जो है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस हो, लेकिन ही इज गोइंग दे रखा तो यहाँ पे एरर रह जाएगा दोस्तों। इसकी जगह क्या आना चाहिए था, ही गोज आना चाहिए था दोस्तों, ठीक है। अगला है चूज वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन, यानी कि anything which destroys the effect to poison, जो कि, अ, जो जहर होता है उसके प्रभाव को कम कर दे उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं एंटीडोट। अगला है एंटोनियम बताना था दोस्तों, एंटोनियम क्या आएगा, रेस्टिट्यूड का एंटोनियम बताना था, एंट-, इसका आ जाएगा दोस्तों डेस्टिटीफुलनेस, इसका आंसर क्या आ जाएगा, डेस्टिफुलनेस, ठीक है दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। फिलिंग द ब्लैंक बताना था दोस्तों, filling the blank, filling the blank क्या होगा, do not blank your voice here this is library, यानी अपनी आवाज़ ऊंची मत करो, यह लाइब्रेरी है, तो यहाँ पे आ जाएगा दोस्तों रेज, रेज आएगा दोस्तों। अगला है an blank is sure to be successful, यहाँ पे क्या आ जाएगा दोस्तों, एन इंडस्ट्रियस, पहला ही ऑप्शन था दोस्तों इंडस्ट्रियस का, उसका आंसर आ जाएगा। सिनोनिम बताना था दोस्तों अंडरलाइन का, ही saw bewildered look on my face, इसका आंसर क्या आ जाएगा दोस्तों, बिविल्डर्ड का, बिविल्डर्ड का सिनोनिम होता है दोस्तों बैफल्ड, क्या होता है बैफल्ड, इसका आंसर आ जाएगा। अगला है निम्न में से कौन सी जीवनी है, जीवनी बतानी दोस्तों कौन सी, ये है स्मृति के झरोखे में। हिंदी के क्वेश्चन शुरू हो गए हैं दोस्तों। अगला है औरंगजेब की आखिरी रात एकांकी के रचनाकार कौन है, ये है दोस्तों राम कुमार वर्मा। अगला देश विदेश में कौन सा समास है, समास आया हुआ था दोस्तों देश विदेश, ये है द्वंद्व समास। अगला किसके अनुसार पद्मावत एक समस्मृति काव्य है, ये है दोस्तों आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार। अगला है कि क्षेत्र की बोली को काशी का कहते हैं दोस्तों, नाम से ही पता चल रहा है काशी, काशी किसे कहते थे, ये कहते थे दोस्तों बनारस को, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ये आ जाएगा बनारस, इसका आंसर आ जाएगा बनारस को की बोली को काशी का कहते हैं। अगला है सूरसागर के रचनाकार कौन है, सूरसागर के रचनाकार हैं दोस्तों सूरदास। ऐ-, अगला है ऐसे शब्द जो संस्कृत और प्राकृत से हिंदी में आए उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें कहते हैं दोस्तों तद्भव। अगला है वाक्य के कितने भेद होते हैं दोस्तों, ये होते हैं दो भेद। अब आते हैं दोस्तों हरियाणा जी की ओर।
अब आते हैं दोस्तों हरियाणा जीके की ओर। हरियाणा जीके में देखिए आसान से क्वेश्चन आए हुए थे। देखिए हरियाणा में फरीदाबाद शहर की स्थापना किसने की थी? ये की थी दोस्तों शेख फरीद ने फरीदाबाद शहर की स्थापना की थी। ठीक है, अगला देखिए तापमान और दबाव किसान परिस्थितियों में सभी गैसों के समान आयतनों के में अणुओं की समान संख्या होती है। यह है डोल्टन का नियम। क्या होता है दोस्तों? ये डोल्टन का नियम इसे कहते हैं। अगला देखिए, अगला है निम्न में से कौन सी हरियाणा की पंचायती व्यवस्था की सबसे निचली इकाई है? दोस्तों मॉर्निंग शिफ्ट में पूछा गया था दूसरी नंबर की, और इसमें पूछ लेगा पहले की, तो इसमें आएगा ग्राम पंचायत, इसका आंसर हो जाएगा। अगला है निम्न में से हरियाणा में कितने नगर निगम है? ये है दोस्तों दस। ठीक है दोस्तों, ग्यारहवें को प्रस्तावित कर दिया गया है। कौन सा है दोस्तों वो आप कमेंट में बताइएगा कौन सा है जिसको प्रस्तावित किया गया है नगर निगम के रूप में। अगला है एक व्यक्ति दो वर्ष के लिए चार परसेंट वार साधारण ब्याज की दर से पाँच हज़ार रुपये उधार लेता है। वह तुरंत उसे दो वर्ष के लिए एक अन्य व्यक्ति को साढ़े छः से एक बटा चार प्रतिशत प्रति वर्ष साधारण ब्याज की दर से उधार दे देता है। लाभ बताना दोस्तों, लाभ आएगा एक सौ बारह पॉइंट पाँच जीरो रुपये। अगला है यदि इसको ये कहते हैं तो कंप्लेंट को क्या लिखेंगे? तो ये कहेंगे दोस्तों D double N O M Z N M U. ठीक है, अगला है बांस के एक टुकड़े से जुड़ी एक तार वाला इकलौता वाद्य कौन सा है जिसमें एक तार होती है दोस्तों? एक तार मतलब एक तारा, बहुत आसान क्वेश्चन था दोस्तों, एक तारा। अगला है मानव ज्ञान की प्रकृति, उद्भव और सीमाओं का दार्शनिक अध्ययन कहलाता है, ये है दोस्तों इथोलॉजी। अगला है कौन सा एनएच हरियाणा से गुजरता है और दिल्ली और पंजाब में फजिल्का को जोड़ता है? दोस्तों N S ten. N S ten नाम की एक फिल्म भी आई थी दोस्तों जिसमें अनुष्का शर्मा ने काम किया था और उन्होंने प्रोड्यूस भी की थी वो फिल्म दोस्तों। कौन सी राजा हर्षवर्धन की रचना नहीं है? कौन सी नहीं है? ये नहीं है दोस्तों कादम्बरी। ठीक है, अगले देखते हैं एम एस एक्सेल में ब्लैंक एक टेक्स्ट फंक्शन है, बिन सेलों के मानों को एक सेल संयुक्त करने में उपयोगी है, ये है दोस्तों ऐड। एम एस एक्सेल में ऐड एक टेक्स्ट फंक्शन है। अगला है ये दे रखे थे आपको दोस्तों, इसमें आपको बताना था कि किस स्पीसीज की आबंध दूरी छोटी होगी, किसकी होगी? ये होगी दोस्तों पहले ऑप्शन की, ओ टू की दूरी जो है छोटी होगी। अगला है इसका एलसीएम बताना था, बहुत आसान क्वेश्चन दोस्तों, एलसीएम आ जाएगा तीन सौ साठ। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। सूरजकुंड झील खालिस्तान फरीदाबाद किसने बनवाया था? जो कि फरीदाबाद में सूरजकुंड झील वो बनाया था राजा सूरजपाल ने। अगला है हरियाणा ग्राम पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे के अनुसार ग्राम पंचायत का सरपंच खालिस्तान के माध्यम से चुना जाता है। किसके अनुसार चुना जाता है? गुप्त मतदान के। अगला साठ व पिचहत्तर के बीच अभाज्य संख्याओं का योग क्या है? ये दोस्तों दो सौ बहत्तर। प्रश्न चिन्ह के बताना कि इतने पर बताना था दोस्तों कौन सा निशान क्या आएगा, यानी यहाँ पे बताना था आपको क्या आएगा, तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों पचास।
अगला है एक रॉकेट जिसका आरंभिक द्रव्यमान इतना है और 2.3 किलोग्राम प्रति सेकंड की दर से ईंधन की खपत करता है, रॉकेट के सापेक्ष निकासी गैसों की गति इतनी है, प्रणोद क्या होगा? प्रणोद होता है दोस्तों इसका क्षेत्र, इसका जो सूत्र होता है ये होता है दोस्तों क्षेत्रफल बटे में दाब, प्रणोद कहते हैं उसको दोस्तों। अगला देखिए तो इसका आंसर हो जाएगा पाँच पॉइंट चार सात गुणा दस की शक्ति छः न्यूटन। अगला थर्मामीटर, जैसे थर्मामीटर डिग्री के साथ संबंध है, घड़ी किसके साथ संबंध होगा? ये होगा घंटे के साथ। अगला है तेईस अप्रैल उन्नीस सौ छियासठ को न्यायमूर्ति जेसी शाह की अध्यक्षता में बने जेसी शाह आयोग ने अपना प्रतिवेदन कब प्रस्तुत किया? कब किया था? इकतीस मई उन्नीस सौ छियासठ को। अगला हरियाणा का प्रथम राज्यपाल ये था दोस्तों, बहुत शांत क्वेश्चन था, धर्मवीर। अगला है दोस्तों मैथ के आगे, वर्तमान में अरुण और दीपक की आयु का अनुपात इतना है, छह वर्ष बाद अरुण की आयु छब्बीस वर्ष होगी, वर्तमान में दीपक की आयु कितनी है? तो ये होगी दोस्तों इक्कीस वर्ष। अगला कौन सा अनुच्छेद धार्मिक, भाषीय और प्रदेशीय प्रांतीय विविधता का अधिकार देता है? ये अनुच्छेद है दोस्तों अनुच्छेद इक्यावन ए। अगला ऊंची चोटी कारो हरियाणा में कहाँ स्थित है? कारो कहाँ स्थित है दोस्तों? यह पंचकुला में स्थित है। अगला हरियाणा का सबसे कम साक्षरता वाला जिला कौन सा है? ये दोस्तों मेवात। अगला बांग्लादेश किस वर्ष में स्वतंत्र हुआ? ये हुआ था उन्नीस सौ इकहत्तर में। अगला है ओडू बैराज किस नदी पर स्थित है? ये है साहिबी नदी पर। अगला वह संख्या चुनिए जो तीनों से भी नहीं है दोस्तों उनसठ। अगला कौन सा जिला हरियाणा का बाईसवां जिला बना है? तो ये बना है दोस्तों चरखी दादरी। ठीक है दोस्तों। अगला है शासक विग्रह राज के तीन शिलालेख किस स्तंभ में है? तो ये दोस्तों टोपरा स्तंभ में। अगला बुंड स्टैग और बुंड सेट खालिस्तान में विधायिका के दो सदन हैं, ये है दोस्तों बेल्जियम में, बुंडस्टैग और बुंडेसेट। ठीक है दोस्तों। अगला है कौन निम्न में से हरियाणा का मंडल नहीं है? ये नहीं है दोस्तों रेवाड़ी। अगला है यदि एक्स और वाई ऋणात्मक है तो कौन सा कथन सत्य है? ये होगा दोस्तों पेपर में जो होगा केवल दो। अगला संविधान द्वारा भारत के राष्ट्रीय ध्वज का प्रारूप कब बनाया गया? ये बनाया गया छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। अगला हरियाणा में पंचायत समिति कार्यपालक अधिकारी ब्लैंक के प्रशासनिक नियंत्रण में होंगे, ये होंगे विकास अधिकारी के। बाणभट्ट की रचना है दोस्तों हर्षचरित। अगला कौन सा राज्य जो है हरियाणा के साथ अपनी सीमा साझा करता है? ये दोस्तों हिमाचल प्रदेश। और अंतिम है दोस्तों एलोरा कैलाश मंदिर किसके द्वारा बनाया गया था? ये बनाया गया कृष्ण प्रथम ने। ठीक है दोस्तों, वीडियो आती है आपकी कंप्लीट। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट करके जरूर बताइएगा और RS NOTES चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में नई रोचक तथ्यों के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।